जब आप किसी से उसकी कठिन प्रिस्तिती में मिलते हैं और आप उन्हें स्रिफ संतोंना देते हैं उसका साहत देते हैं तो इस बात के काफी चांस बढ़ जाते हैं कि सायल वो आपको पसंद करने लगें जब आप किसी को तारीब करते हैं तो उस वक्त सिर्फ उसकी नहीं आपकी भी इज़त बढ़ती है क्योंकि तब आपके व्यक्तित्वा में भी लोगों को अच्छा ही नजर आने लगती है अगर आप अपने प्यार को दिमाग से हैंडल करने की कोशिस करते हैं तो आपका प्यार जाला दीनों तक चलेगा अगर आप हर बात दिल से सोचते हैं या बात दिल से बोलते हैं तो कही ना कहीं आपका प्यार आपको छोड़ कर चला जाएगा आप पढ़ते समाएं, जितना comfortable होने की कोशिस करोगे, आपका mind उतना ही जल्दी ठक जाएगा, इसलिए पढ़ाई करते हैं वक्त हमेशा सीधा बैठने की कोशिस करें, जो इंसान जितना अधिक सोचता है, वह उतना ही ज़्यादा serious रहता है, अगर आप किसी काम को कर रहे हैं और आप बहुत ज़्यादा खुस हैं, तो यकीन मलिए, आप उस काम को बहुत बहुत बहुतरिन तरीके से कर पाएंगा, आपके बोलने के तरीके से, कोई इंसान ये भी बता सकता है, की आपके दिमाग में क्या चल रहा है, अगर कोई वेक्ती खैलों में खोया रहता है, औ तो उसका मतलब है कि अभी भी आप दिल से सोचते हैं, अगर कोई आपके पास मायूस होकर आता है और उसे कोई समस्या होती है, आप उसके कंदे पर हाथ रखकर उसे समझाने की कोशिस करें, उसे बहुत अच्छा महसूस होगा, लड़की या ओसतन 18 जबकि लड़के 30 वर् और स्थीर बुद्धी वाला व्यक्ति वही है, जो सफलता मिलने पर अहंकार नहीं करता और विफलता मिलने पर सोख में नई डूप जाता, मासूम लोग तोखा इसलिए खा जाते हैं, क्योंकि वो कलत लोगों पर प्रोशा कर लेते हैं, जिसको जो कहना है, कहने दो, आपक कड़ी महनत और चोथी तेरिय, हवाओं के वरोसे मत उड़, चट्टाने तुफानों कभी रुख मोड देती है, अपने पंखों बर भरोसा रख, हवाओं के वरोसे तो पतंगे गुड़ा करती है, जिन्दकी में तकलिप कितनी भी हो, कभी हतास मत हो ना, क्योंकि तुप कि जितनी भी तेज की उना हो, समंदर कभी सुखा नहीं होता, लाइफ जितनी हार्ड होगी, आप उतनी स्ट्रॉंग बनोगे, आप जितनी स्ट्रॉंग बनोगे, लाइफ उतनी इजी होगी, दुनिया की कोई परेशानी आपके साहस से बड़ी नहीं है, अगर जिन्दगी मे रिश्क लेने से कभी डरो मत, यह तो जित मिलेगी, और हर भी गए तो सीख मिलेगी, कोशिश करना मत छोड़ो, क्योंकि दुसरे वक्ती तयार है, आपके छोड़ी हुए आफसर का लाग उठाने के लिए, जिन्दगी जिन्दगी नहीं, जिम्यदारी है, इसे हम जीते कम ह दिपाती जदा है, फिक्र ख्याल इजट देने वाले नसीब से मिलते हैं, उनकी कदर कीजिए, जब रिश्टे में दरार आती है, तो सामने वाले की हर बात में बुराई नजर आती है, पगल पन की हल्चे ना गुजरे, तो प्यार के साथ, होस में तो रिश्टे निपाई रोते देखा है, साइने वाला ही जानता है, कि वह किसी तकलीफ में है, दुनिया वाले तो स्रिफ उसकी बाहर की हसी देखते हैं, खो देने के बाद ही ख्याल आता है, कितना किम्ती था, समय, व्यक्ति और सबंद, कोई भी इंसान खुद को बदलना नहीं चाहता, किसी को प इंकती से ज्यादा, लाब दायक अक्किलापन होता है,